कंपटीशन के इस दौर में हर बिजनेसमैन ये चाहता है कि उसका profit margin बढ़ जाए, लेकिन कॉम्पिटिटिव प्राइस की वजह से वो प्राइस को चेंज करके अपना प्रॉफिट नहीं बढ़ा सकता। तो आइए बात करते हैं वो कौन से ऐसे तरीके हैं जिन्हें अपनाकर हम बिना प्राइस को चेंज किए अपना profit margin बढ़ा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. Profit margin को बढ़ाने से पहले यह समझना भी जरूरी है कि बेसिकली profit margin होता क्या है। मान लीजिए आप एक प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस दस रुपये रखते हैं और उसमें आपको मिलने वाला मार्जिन दस परसेंट है, मतलब दस रुपये के प्रोडक्ट में एक रुपये आपका मार्जिन है। अब आप अपने profit margin को दस परसेंट से पंद्रह परसेंट, अट्ठारह परसेंट या बीस परसेंट तक बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? अगर आप अपने profit margin को पंद्रह परसेंट करना चाहते हैं तो इसका मतलब आपको आपके दस रुपये के प्रोडक्ट में डेढ़ रुपये का प्रॉफिट होने वाला है। तो समझते हैं कि वो कौन से तरीके हैं जिन्हें अपनाकर हम profit margin बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमारे बिजनेस में कौन-कौन सी ऑपरेटिंग कॉस्ट हैं जो फिक्स हैं और कौन-कौन सी ऑपरेटिंग कॉस्ट वेरिएबल है। फिक्स कॉस्ट वो सारी कॉस्ट होती हैं जिसका आपके प्रोडक्शन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, प्रोडक्शन कम हो या ज़्यादा वो फिक्स कॉस्ट हमेशा समान रहती हैं। जैसे आपकी फैक्ट्री या ऑफिस या शोरूम या गोडाउन का रेंट। मान लीजिए आप एक लाख प्रोडक्ट बनाते हैं और आपके गोडाउन का रेंट पचास हज़ार रुपये है, तो एक तरह से पचास पैसे फिक्स कॉस्ट आपके उस प्रोडक्ट पर आपके गोडाउन की या फैक्ट्री की पड़ती है। अब ज़रूरत है कि हम अपनी फिक्स कॉस्ट में तो परिवर्तन नहीं कर रहे, लेकिन हमारा profit margin बढ़ जाए, तो उसके लिए ज़रूरी है सेम फिक्स कॉस्ट में ज़्यादा प्रोडक्शन करना। जब आप ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाएगी। मैंने कहा था अगर आप एक लाख मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं और आपका रेंट पचास हज़ार है तो पचास पैसे फिक्स कॉस्ट आपकी है। यदि आप दो लाख प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना शुरू कर दें तो आपकी जो फिक्स कॉस्ट है वो पच्चीस पैसे पर आ जाएगी। अब आपका ये प्रश्न होना चाहिए कि सर मैं प्रोडक्शन तो बढ़ा दूंगा लेकिन मेरे पास इतनी सेल कहाँ से आएगी? तो अपने बिजनेस में सेल को कैसे जनरेट करें, इससे संबंधित बहुत सारे Videos मेरे इस चैनल पर दिए हुए हैं। आप ऑनलाइन प्रमोशन कैसे करें, इसके बारे में भी एक विशेष वीडियो मैंने बनाया हुआ है। दूसरी जो कॉस्ट आपके बिजनेस की होती है वो होती है वेरिएबल कॉस्ट, मतलब जितना ज़्यादा आप प्रोडक्शन करेंगे उतनी वेरिएबल कॉस्ट बढ़ती जाएगी। जैसे रॉ मटेरियल, अगर आप रॉ मटेरियल की क्वांटिटी बल्क बाइंग के थ्रू खरीदने लग जाएं या आपका वेंडर आपको पहले की अपेक्षा सस्ते रेट पर आपको रॉ मटेरियल उपलब्ध कराने लग जाए तो भी आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाएगी। इसका मतलब यदि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटेगी तो सेम सेलिंग प्राइस होने के बाद भी आपका profit margin बढ़ जाएगा। तो आइए समझते हैं कि मार्जिन को बढ़ाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट को कैसे कम किया जा सकता है। वेरिएबल कॉस्ट को कम करने के लिए सबसे पहला स्टेप जो अपनाना है वो आपको अपने रॉ मटेरियल की क्वांटिटी को बढ़ा देना है, मतलब आपकी बाइंग कैपेसिटी बढ़ जानी चाहिए। ये सबसे पहला स्टेप होता है ताकि आप ज़्यादा प्रोडक्शन करें और आपकी वेरिएबल कॉस्ट अनुपातिक रूप में कम हो और आप ज़्यादा profit margin कवर कर सकें।
दूसरा जो इंपॉर्टेंट स्टेप है, कंपटीशन केवल आपके लिए नहीं है, कंपटीशन तो आपके वेंडर्स के लिए भी है, आपके सप्लायर्स के लिए भी है। और कंपटीशन के इस दौर में try to find out new vendor, new supplier. और जब आप नए सप्लायर से बात करेंगे तो वो पुराने सप्लायर की अपेक्षा आपको कम कॉस्ट पर रॉ मटेरियल उपलब्ध कराएगा, जिससे फिर दोबारा आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाएगा और profit margin बढ़ जाएगा। इसके अलावा अपनी कंपनी को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ज़रूर लिस्ट करें। इसके अलावा Trade India, India Mart, Alibaba, Just Dial, Sulekha, इन सभी पोर्टल्स पर जब आप लिस्ट करते हैं तो बहुत सारे नए बायर आपके पास आएंगे और नए बायर आने पर आपका सेल्स का वॉल्यूम बढ़ेगा। और जब सेल्स का वॉल्यूम बढ़ेगा तो जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का बर्डन था फिक्स्ड एंड वेरिएबल, वो घट जाएगा और आपका profit margin बढ़ जाएगा। दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है आप अपने प्रोडक्शन में ऑटोमेशन करें या अपनी मशीनरीज एंड टूल्स को इम्प्रूव करें। जितनी ज़्यादा बेहतर मशीनरी होंगी उतने कम समय में वो ज़्यादा मटेरियल प्रोड्यूस करेगी और जितने कम समय में ज़्यादा मटेरियल प्रोड्यूस करेंगे उतना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटता जाएगा। साथ ही साथ अपने फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को भी चेंज करें। आप अपने नए लीड्स को, नए बायर्स को, नए क्लाइंट्स को जब ठीक तरीके से फॉलोअप करेंगे तो आपकी सेल्स ज़्यादा कन्वर्ट होंगी, जिसकी वजह से आपका सेल्स का वॉल्यूम भी बढ़ेगा और सेल्स बढ़ने पर भी आपका profit margin बढ़ जाता है, क्योंकि आपका प्रोडक्शन कॉस्ट जो फिक्स है वो सेम रहता है। इसीलिए ऑटोमेशन का सहारा जरूर लें, चाहे वो प्रोडक्शन से रिलेटेड हो, चाहे सेल्स से रिलेटेड हो या मार्केटिंग से रिलेटेड हो। तीसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है आपकी प्रोडक्शन टीम की एफिशिएंसी इंप्रूव हो, आपकी सेल्स टीम की एफिशिएंसी इंप्रूव हो, जिससे जब आप सेल्स टीम की एफिशिएंसी को इंप्रूव करेंगे तो आप ज़्यादा सेल कर पाएंगे और प्रोडक्शन टीम की एफिशिएंसी को इंप्रूव करेंगे तो आप कम कॉस्ट में ज़्यादा मटेरियल प्रोड्यूस कर पाएंगे, जिससे आपका profit volume, profit margin, total turnover सब कुछ ग्रो करेगा। ये महत्वपूर्ण कदम आपको अपने बिजनेस में ज़रूर अपनाने हैं। यदि आपके मन में profit margin को बढ़ाने से संबंधित कोई भी सुझाव या प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से नए बायर से और अधिक कांटेक्ट किया जाए ताकि आप अपनी सेल्स को बढ़ा सकें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।